हाय गाइस, होप आप सब लोग ठीक हैं, अच्छे से हैं, खुश हैं जहाँ पे भी हैं। आज है हमारा तिल्ला क्लास का डे फाइव, जिसमें हम सीखेंगे टिक्स कैसे बनाते हैं। टिक्स यानी कि तिल्ला की लैंग्वेज में ऐसे आप इसको सर्कल्स भी कह सकते हैं। स्टार्टिंग में आपको बिल्कुल इसी तरह से करना है जैसे मैंने किया है। आगे मैंने वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप दिखाया है कि इसको कैसे करना है और किन सारी चीज़ों का ध्यान आपको रखना है। जाली लीजिएगा स्टार्टिंग में पहले से, उससे क्या होगा कि आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छे से होगी, यानी कि जाली की भी होगी और जो टिक्स है उसकी भी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, होप आप सब लोग ठीक हैं, अच्छे से हैं, खुश हैं जहाँ पे भी हैं, और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज हम सीखेंगे टिक्स कैसे बनाते हैं। एज अ बिगनर आपको नहीं पता होगा। I hope कि जो प्रीवियस वाले वीडियोस है, जो मैंने उन वीडियोस में आपको सिखाया, आपने उन सब की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से की होगी, तभी आप जो टिक्स है इसको आप बहुत अच्छे से बना पाएंगे। तो टिक्स बनाने के लिए सबसे पहले आपको जाली लेनी है, यानी कि दंज लेनी है। सेम वही करना है, आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है और उस लाइन के ऊपर आपको दंज बनानी है, यानी कि जाली बनानी है। ये मैं इसलिए आपको रिपीट हर वीडियो में जाली बनाना सिखा रही हूँ ताकि आपकी जो जाली है उसकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो जाए। अगर आप हर क्लास में जो हम आगे बनाएंगे, यानी कि टिक्स जो हम बनाएंगे बाद में, पहले अगर आप जाली डालेंगे तो आपकी जाली की प्रैक्टिस होगी, आपकी टिक्स का भी जो प्रैक्टिस है वो भी हो जाएगी और आपकी जो जाली है वो भी ठीक होगी। तो चाहे आप दुबरग बना रहे हैं, चाहे आप Seberg बना रहे हैं, चाहे आप चिमटे बना रहे हैं, आप पहले जाली लीजिए और जाली के ऊपर काम कीजिए। आपकी जाली में बहुत ज़्यादा सुधार आएगा। इससे आपको रिपीट जाली की प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए आप भी जाली लीजिएगा। मैं डायरेक्टली भी टिक्स बनाना सिखा सकती थी, लेकिन आप बिगनर हैं, आप फ्रेशर हैं, कोर्स ही बिगनर्स के लिए है, तो इसलिए आप बिल्कुल इसी तरह से कीजिएगा जैसे मैंने किया है। जालियों के बीच में गैप नहीं रखिएगा। और मैंने यहाँ पे कोई आउटलाइन ड्रॉ नहीं की है, कोई लाइन मैंने नहीं ली है, लेकिन आप बिगनर हैं, आप लाइन लीजिएगा, लाइन के ऊपर काम कीजिएगा। उससे जो आपकी जाली है वो बहुत अच्छी बनेगी। जितना हो सके उतनी जाली की प्रैक्टिस कीजिए, तभी आप आगे चल के बहुत सारे जो डिज़ाइंस हैं उनको आप बना पाएंगे, क्योंकि आपका जाली पे हाथ बैठ जाएगा तो आप आगे चल के बहुत अच्छे से काम करेंगे और आपको समझ में भी आएगा कि कैसे करना है, कैसे नहीं करना है। आप में से कुछ लोगों को जो दुबरग Seberg है उसके नीचे से जो यू बनता है वो सही से नहीं बन रहा है। उसका रीज़न ये है कि आप लोग प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। अगर आप प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे तो वो बनेगा।
एक बार में नहीं बनेगा, दो बार में नहीं बनेगा, तीसरी बार में डेफिनेटली बनेगा। तो आप प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि वो सारा चीज़ जो भी है वो डिपेंड है प्रैक्टिस पे ही। आप प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे वो अच्छे से बनेगा। मैंने थर्टी डेज़ का स्टार्ट किया है because मेरे पास टाइम बहुत कम है, इसलिए मैं डेली बेसिस पे वीडियोस अपलोड कर रही हूँ। लेकिन आप थर्टी डेज़ का नहीं सोचिए, आप एक एक चीज़ की अगर आपका एक दिन में प्रैक्टिस नहीं हो रहा है तो आप वीडियो देखिए आगे का जो मैं अपलोड कर रही हूँ। लेकिन जो आपकी प्रैक्टिस जहाँ पे है, आप दो दिन का टाइम दीजिए, तीन दिन का टाइम दीजिए, तभी आपकी जो प्रैक्टिस है वो अच्छी हो जाएगी। आप ये मत सोचिए कि आज दोपहर का है, कल किसी और चीज़ का आएगा तो आपको उसको वहीं पे छोड़ना है और आगे की प्रैक्टिस करनी है। वीडियो अपलोडेड है और ये यूट्यूब पे ही रहेगा, वीडियो कहीं भागा नहीं जा रहा है। तो कोर्स स्टार्ट किया है, ये वहीं पे ही रहेगा। आप अच्छे से टाइम दे के अपनी प्रैक्टिस कीजिए, चाहे आप एक दिन का कर रहे हैं, चाहे आप दो दिन लीजिए, चाहे आप तीन दिन लीजिए। जिस तरीके से आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, जितना टाइम दे के आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप उस हिसाब से चलिए, हो जाएगा। यहाँ पे जब आपकी जाली कंप्लीट होगी, आपको तिल्ला काटना है और तिल्ला को जोड़ना है। जैसे मैंने जाली के बीच में थोड़ी सी गैप ली है, आप भी बिल्कुल इसी तरह से कीजिएगा, क्योंकि आप बिगनर हैं, आप टिक्स बनाना सीख रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको गैप लेनी है, क्योंकि ये सर्कल बनाना है, राउंड में हमें चारों तरफ से इसको लेते हुए जाना है तिल्ला को, तो आपको भी इसी तरह से करते हुए जाना है। स्टार्टिंग में छोटी सी जाली डालनी है और उसी के अराउंड फिर चारों तरफ से हमें सर्कल बनाते हुए जाना है। एज अ बिगिनर ये आपको स्टार्टिंग में अच्छा नहीं बनेगा, आपका तिल्ला भी मर्ज हो जाएगा, आपके तिल्ला का जो थ्रेड है वो भी थोड़ा सा ट्विस्ट हो जाएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है, थोड़ा पेशेंस के साथ करना है। अपने तिल्ला को नेक से टाइट कीजिएगा डबल रोल करके, और आपकी जो निडल का थ्रेड है उसे भी छोटा रखिएगा, यानी कि कम रखिएगा। अगर आप उसको कम रखेंगे तो आपका तिल्ला जो है वो टाइट आएगा, और अगर आपका तिल्ला टाइट आएगा आपको काम करने में एज अ बिगनर आसानी होगी। आगे चल के आप आपके हिसाब से थ्रेड रख सकते हैं, कितना रखना है कितना नहीं रखना है, क्योंकि वो रिदम उस टाइप का बन जाता है। लेकिन स्टार्टिंग में दिक्कत आती है, स्टार्टिंग में जो टिक्स है, जो हमारा ये सर्कल है, ये अच्छा नहीं बनता है, तो आपको इसकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी है। और आप स्टार्टिंग में जो इसकी प्रैक्टिस है वो आप छोटी टिक्स की नहीं करेंगे, वो आप बड़ी टिक्स की करेंगे, यानी कि बड़ा वाला सर्कल बनाएंगे, क्योंकि उससे आपको पता चलेगा कि आपके सर्कल में कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, कहाँ पे तिल्ला एक दूसरे से मर्ज हो रहा है, कहाँ पे गैप रह रही है, कहाँ पे आपके सर्कल में नीचे आपका कपड़ा दिख रहा है। आपको इन सारी बातों का ध्यान रखना है और ये आप तभी कर पाएंगे जब आप जो आपका सर्कल है, जो टिक्स है, वो बड़ी बनाएंगे। ज़रूरी है इसको बड़ा बनाना स्टार्टिंग में, क्योंकि अगर आप इसको स्टार्टिंग में ही एज अ बिगनर ही अच्छा बनाएंगे, आगे चल के जब ये आपके डिज़ाइन इसमें आएगा तो आप इसको ईजीली बना पाएंगे। स्टिचेस का ध्यान रखना है, हमारी जो टिक्स होती है, जो हमारा सर्कल है, ये वाला राउंड वाला बनाना, इसको हर जगह पे सेम ही है, लेकिन डिपेंड करता है कि आपके डिज़ाइन में ही फिर किस तरीके से आएगा। हर डिज़ाइन में अलग-अलग तरीके से आता है, तो आपको स्टिचेस का ध्यान रखना है। इसमें जो आपकी निडल वाला थ्रेड है, आपको स्टिचेस बहुत नज़दीक नज़दीक देनी है।
बहुत क्लोज स्टिचेस देनी है आपको, क्योंकि अगर आप इसकी स्टिचेस दूर देंगे तो ये जो आपका तिल्ला है ये उखड़ जाएगा, इसलिए इसमें आपको नज़दीक से स्टिचेस देनी है। आपको एज अ बिगनर इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपकी स्टिचेस काफ़ी क्लोज़ होनी चाहिए और रिपीट यही करते हुए जाना है। जितनी बड़ी हो सके उतना बड़ा आप ये सर्कल, ये टिक्स बनाइए, तभी आपको समझ में आएगा कि इसको कैसे करना है। प्रैक्टिस कीजिए, नहीं बनेगा स्टार्टिंग में अच्छा, मैं खुद बना चुकी हूँ ये स्टार्टिंग में भी और मैं आपको बता भी चुकी हूँ कि ये स्टार्टिंग में आपका अच्छा नहीं बनेगा, लेकिन आप जब एक बार बनाएंगे आपको समझ आएगा, दूसरी बार बनाएंगे तो थोड़ा सा ठीक होगा, तीसरी बार बनाएंगे तो सेवेंटी एटी परसेंट तो होगा ही। तो टाइम दे के प्रैक्टिस कीजिए, हर पार्ट की प्रैक्टिस कीजिए। जो भी मैंने आज तक सिखाया है, जाली, चुमटे, दुबरग, Seberg, टिक्स, आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए, ये बनेगा ही बनेगा, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के आप बोलेंगे कुछ भी बनेगा, वो नहीं बनेगा। अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मुझे फेसबुक से देख रहे हैं देन प्लीज़ फॉलो कर लीजिए। अगर आपके कोई डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो रहे हैं आपके काम से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट्स में लिख सकते हैं। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, हेल्पफुल लग रहा है, तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए। लाइक करना फ्री है यार, लाइक करने में कौन से पैसे लगते हैं। सेम आपको रिपीट करते हुए जाना है और तिल्ला आपको काटना नहीं है, आपको इस बात का ध्यान रखना है। यानी कि आपका एक सर्कल जो बना तो आप उसी के साथ ही दूसरा सर्कल भी बना सकते हैं और इसी तरह से आगे चलते हुए आप इस चीज़ को रिपीट कर सकते हैं। तो आपको तिल्ला काटने की ज़रूरत नहीं है। एज अ बिगनर तिल्ला काटना, तिल्ला जोड़ना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो यहीं पे जैसे मैं कर रही हूँ, आपको जितनी बड़ी टिक्स बनानी है उतना गैप लेना है एक टिक्स और दूसरी टिक्स के बीच में, यानी कि एक सर्कल और दूसरे सर्कल के बीच में आपको उतनी गैप लेनी है। और उसके बाद आपको अगेन आपका जो सर्कल है, जो टिक्स है, उसको बनाना स्टार्ट करना है। सेम इसी तरह से कीजिएगा और ध्यान रखिएगा आपकी स्टिचेस का। अगर आपका काम जो है, आपकी जो प्रैक्टिस है वो आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी भेज सकते हैं, आप मुझे फेसबुक पे भी भेज सकते हैं। लेकिन आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल वीडियोस मांगते हैं, यानी कि किसी को एलमंड बनाना नहीं आता है, मैम प्लीज़ एलमंड का वीडियो मुझे डायरेक्टली सेंड कीजिए। मैं कैसे सेंड कर सकती हूँ? मेरे यूट्यूब पे वीडियोस अपलोडेड है, आप उसमें से चेक कीजिए कहाँ पे है, थंबनेल लगा हुआ है, आपको पता चल जाएगा ये एलमंड का है। अब आप मुझे बोलेंगे पर्सनल लेवल पे वीडियोस भेजिए, तो फिर तो मुझे ट्वेंटी फोर आवर्स वीडियो ही बनाने, एक वीडियो बनाने में इतनी डिफ़िकल्टी आती है। और मैंने आप लोगों के लिए कोर्स स्टार्ट किया है, तो पर्सनल लेवल पे मैं वीडियोज़ नहीं भेज सकती आप लोगों को। हाँ, अगर आप चाहते हैं मैं किसी डिज़ाइन पे वीडियो लेके आऊँ, वो आप मुझे बता सकते हैं, लेकिन वीडियो आप मांग रहे हैं कि बना के भेजिए, वो कैसे, आप तो ऐसा लग रहा है जैसे ऑर्डर कर रहे हैं, तो ऐसा मत कीजिए, मुझे भी डिस्टर्ब होता है। तो अगर आप आपका काम मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, आपकी प्रैक्टिस मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, आपके काम से रिलेटेड आपको कोई डिफ़िकल्टी आ रही है, वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, उसके आंसर्स मैं देती हूँ, पहले से ही देती आई हूँ, सबको ही देती हूँ। मैं कोशिश करती हूँ मैं हर किसी को दूँ, चाहे वो फेसबुक पे मुझे कांटेक्ट कर रहे हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम पे कर रहे हैं। तो आप भी इन सारी बातों का ध्यान रखिए और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। जितने अच्छे से आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छा आप काम करेंगे। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था कि पर तिल्ला जो हमारा है वो तिल्ला का पर जो डब्बा आता है उसमें कितना होता है। तो पहले ढाई तोला आता था और कुछ में दो तोले आते हैं जो मार्केट में हमारा जो डब्बा मिलता है वो। और पर तोला का रेट क्या है, तो पहले जो रेट मुझे पता है वो thirteen hundred, fourteen hundred, fifteen hundred and sixteen hundred पर तोला था। श्रीनगर में सिक्सटीन टू सेवनटीन है, अदर का वही है thirteen, fourteen, fifteen and sixteen hundred पर तोला। तो आप आपके एरिया के हिसाब से देखिए कि आप कौन से एरिया में हैं, कहाँ से आप काम कर रहे हैं, आपको वहाँ से पता चल जाएगा। और अगर आपको ऐसे पता नहीं चल रहा है तो आप जहाँ से ट्रेस डाल के लाते हैं आप उनसे पूछिएगा, वो भी आपको बताएंगे कि वहाँ मार्केट रेट क्या है तिल्ला का। और अगर आपको ये भी पता नहीं चल रहा है कि आप कितना तिल्ला लगा रहे हैं, तो जब मार्केट से आप डब्बा परचेज़ करके लाते हैं आप उनसे पूछिएगा, उस पर लिखा भी होता है कि इसमें दो तोले हैं या इसमें ढाई तोले हैं। तो आप जो अगर पूरा लगा रहे हैं तो मतलब दो या ढाई तोले वही लगाया होगा, तो उसी से कैलकुलेट कीजिए, सिंपल है। यहाँ पे जो हमारी एक टिक्स और दूसरी टिक्स के बीच में हल्की सी गैप है, आपको इस गैप को भी फिल करना है, यानी कि जो दोनों के बीच में है, तो आप एक राउंड और ले सकते हैं। और अगर आप इसी चीज़ को फेरन पे बना रहे हैं या प्रैक्टिस के दौरान बना रहे हैं तो आप इसके ऊपर जाली का भी ले सकते हैं। मिलती हूँ मैं आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।